Hello everyone, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। तो देखिए, आप लोगों के जो M.Ed first semester, M.Ed second semester के सभी जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन सबका सिलेबस मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस कर चुकी हूँ। इसके अलावा क्या क्या सब्जेक्ट्स हैं सभी आप लोगों के सेमेस्टर्स में, वो भी मैंने आप लोगों के साथ में डिस्कस किया है। तो आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है M.Ed 3rd semester में पेपर 1। तो उसमें आप लोगों को चॉइस मिलती है। तो उसमें जो पेडागॉजी ऑफ साइंस का था वो मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस कर चुकी हूँ। अब सेकंड जो ऑप्शन आपको मिलती है वो है आपका Pedagogy of Mathematics education, और ये राजस्थान यूनिवर्सिटी का सिलेबस है ये। और सभी देखिए, हर एक यूनिवर्सिटी में एक ही होता है, सेम ही होता है, बहुत ही थोड़ा डिफरेंस होता है। तो आप लोगों इसको कंपेयर भी कर सकते हैं। मैंने हरियाणा यूनिवर्सिटी का आप लोगों के साथ में शेयर किया हुआ है, जो आप लोगों का MDU CRSU follow करते हैं, और ये राजस्थान जयपुर यूनिवर्सिटी का मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर ही रही हूँ। तो ये आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल है, आपको पता भी रहता है कि क्या टॉपिक आपको एग्जैक्टली पढ़ना है, वो आपकी बुक में है भी कि नहीं है, तो इसलिए ये ज़रूरी है। और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो ये देख लेते हैं हम इस पेपर में, इसमें क्या क्या चीज़ें आप लोगों को पढ़नी होती हैं। Pedagogy of mathematics education 100 marks का ये आप लोगों का एग्जाम होता है, जिसमें 75 मार्क्स की आपकी थ्योरी होती है, 20 और 25 मार्क्स का आपका इंटरनल होता है। जो आप लोगों की MDU CRSU जैसी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके अंदर 80 मार्क्स की थ्योरी होती है, 20 मार्क्स का इंटरनल होता है। तो ये डिफरेंस होता है आप लोगों का, तो इसलिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। तो चलिए इसको हम देख लेते हैं। यूनिट 1 है आप लोगों की nature, development and significance of mathematics. तो इसमें जो फर्स्ट टॉपिक है आप लोगों का वो है distinction between mathematics and science. Second है आपका distinct role of pure and applied mathematics. Next है आपका मैथमेटाइजेशन, एस्थेटिक्स और एस्पेक्ट्स ऑफ मैथमेटिक्स। नेक्स्ट है आपका historical development of mathematical concept with some famous anecdotes such as Gauss, Ramanujan, ये रामानुजम है यहाँ पे ना न लिखा हुआ है, etcetera, teaching of mathematical modelling. तो ये यूनिट 1 है आपका। नेक्स्ट आपका यूनिट 2 शुरू हो जाता है, जिसमें है objectives and strategies of teaching learning mathematics. तो इसके अंदर देख लेते हैं क्या क्या है। तो इसमें आपका aims and objectives of teaching mathematics at various school levels. Next है instructional objectives in teaching mathematics. Next है constructivist approach in teaching of mathematics. Then है आपका methods of teaching mathematics, inductive and deductive methods, analytic and synthetic methods, problem solving skills, stages in problem solving techniques to improve problem solving skills. Next है आपका यूनिट 3। यूनिट 3 में है आपका curriculum of mathematics at different stages. तो इसमें है analyse the curriculum at pre primary, primary, upper primary and secondary and higher secondary. Next इसके अंदर आप लोगों का यूनिट 4 आ जाता है। टोटल 5 यूनिट्स इसमें आप लोगों को मिलती हैं।
तो यूनिट 4 है आपका स्ट्रक्चर एंड मैथमेटिक्स, जिसमें है आपका undefined terms and axioms, proofs and verification in mathematics, distinctions between them. Next है इसमें types of theorem such as existence and uniqueness theorems etcetera, types of proofs, direct proof, indirect proof, proof by contradiction, proof by exhaustion, proof by mathematical induction and distinction between induction and mathematical induction. Next आता है इसमें यूनिट 5 आप लोगों का इवैल्यूएशन इन मैथमेटिक्स 1। तो इसमें है आपका कॉन्सेप्ट है of evaluation in teaching learning process, जिसमें है formative, summative, criterion, diagnostic. Then है आपका types of mistakes in mathematics, their identification and next है आपका analysis with the purpose of preventing and remedial measures. तो ये आप लोगों की 5 यूनिट्स का टोटल सिलेबस है Pedagogy of Mathematics का है ये, और आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी इससे तैयारी करने में। अगर कोई डाउट होता है कमेंट बॉक्स में लिखकर आप लोग पूछ भी सकते हैं। और देखिए मेरी कोशिश रहती है कि मैं इन्फॉर्मेटिव जो क्लासेस हैं, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हैं, वो आप लोगों के साथ में शेयर करूं और आप लोग इसको डीपली नॉलेज लें, अच्छे से पढ़ें। कोई डाउट हो तो उसको ज़रूर कंफर्म करें। और जो बच्चे पर्सनल क्लासेस लेना चाहते हैं उसके लिए कमेंट बॉक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, तो उस पर आप व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो एग्ज़ाम की तैयारी आप लोग करते रहिए, अच्छे से पढ़िए और जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अभी का सेशन यहीं और करती हूँ, तो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं ज़रूर लेकर आऊँगी। और ये वीडियोस भी आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगे तो इनको लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो अभी के लिए thank you, धन्यवाद।